इधे लिए चलते हैं ग्रैमंत्री डॉक्टर नरुत्तम मिसरा क्या कुछ कह रहे हैं? अच्छे को भी बचा लेंगे और जो गए हैं उनको भी निकाल ले हैं तो मानता हूँ सबसे सेले काओं की लोग ही उसके ज़्यादा प्रयास करते रहे हैं वो स्वयम अपना अपना अठेक्टर रहे हैं और पर्फर्मेंट्स भी हाउज में उनको अच्छा यह वह बीजिएल फोटेज हैं लेकिने के दस्टेवें के भी वीजिएल फोटेज हैं मेरे मित्र दुप वहां पर लोग ज़ग जाए तो यसे दो तीर विसे उसमें अलग अलग जुड़े हैं मुक्य मंत्री जी के कोई ही भी इस्थान पर जाने से प्रसासनिक अमले का ध्यान बढ़ता है प्रभारी मंत्री मौकिये पर तत्काल चले गए पर वो रातवर रहे भी हैं आप इसको दूसरे एंगल से भी देखिए सिर्फ आलोचरा की दश्टी से मत देखिए लोगों की भीड़ और प्रसासन के लोग जो जिनको रेस्क्यू में लगना है जिनको अपरेशन में लगना है अगर उनका ध्यान अटता है तो दिक्ता आती है अगर गोवेजी सिंग्जी की आह लग रही है एक बार ऐसे गोवेजी सिंग्जी को बला लिया तो नेता प्रतिपक्स बनाने की क्या कि और फिर बिचारे को बाद में जैसे अपने अगोहेरी हो जाए तो पाड़ को जीब नी चिला देतें सुबह ओटके रात को नोता करते कि कमोवेज यह हुआ है वहां भी हाला कि उनका आंतरिक मामला है और मेरे खाल से गोविन सिंगी की तरह ही हुआ है उनके साथ वी कल प्रदेश बनाने की मांग कर लें चिंद बाड़ा को प्रदेश बना दिया जाए कि वहीं का अंग्रेश बचिये क्या है कि अपनी चिंद बाड़ा को सभालो कांग्रेश के लोगो वरना अगली बरसात में यह दीवार भी ढह जाएगी अब आप उप्यों प्रद्टिक होने का मनना जीए क्या रखता आपके मैं तो मानता हूँ सबसे सीनियर गोविन सिंगी है और परफॉर्मेंस भी हाउस में हो सबसे अच्छा हूँ मैं उन्हें का मानता हूँ लेकिन मेरे कहने से बनाएंगे थोड़ी मेरे मित्र तो बहुत जग जाहिर है मुझत रम्ला जी किस्ति बड़ी बचित रहे है दिगवेया सिंग यहां रहने नहीं दे रहे राउल गानिवा मुशने नहीं दे रहे बड़ी किमकरतब बिमोड हिस्तिती में हुआ पों में कमला जी की बाग और ये उम्मर कट रही है यह गंबीर विसे है डबलू एचोगर कहता है और इसलिए हम पूरी तरह से सजग है हम निगाह रखे हुए है और इसलिए सप्तर हज्जार से ज्यादा प्रक्रण केस हमारे रोज टेस्ट कर रहे हैं हम मद्यप्रदेश के अंदर जहां भी करोना सर उठाता मिलेगा कोचल देंगे लेकिन नियंत्र में हैं आज भी कुल 21 के आसपास मामले आए जबकि ठीक होके अपने गंतव्यों की और जाने वाले 37 है सप्तर हजार टेस्ट कर रहे हैं हमारी प्रिटन में फिलाल इतना ही मुझे दीजा आजए नमस्कार